मैडम जी मार्निंग गुड मार्निंग और बताओ बच्चों, आज क्या-क्या खा कराए हो मैडम जी बासी मच्छरी और बासी रोटी अरे? ये तो पहली बार सुने है कि बासी मच्छरी खाया जाता है तुम बताओ डप्व मैडम जी लोकी का सबजी बड़ा-बड़ा गटा काटा रहा और चना डाल के मसालेदार बनाई रही हमार अम्मी अरे? मेरे तुम मों में पानी आगया सुनकर चलो गट्टू तुम बताओ मैडम जी यालू भारा पर यठा अरे? वाह यालू भारा पराठा? मेरा भी मन कर दिया खाने का मैडम जी लागय था भूखा नहीं हो अरे? ये विटिया बड़ी होसियार है कैसे जान गए कि आज हम खाना का कर नहीं आये है अरे? तुमको कैसे पता चला कि मुझको भूख लगी है मैडम जी हम जानी था है जब भूख लाग रहा था है तो खई पी ये वाला चीज मुझक निकर रहा है बाई होसियार हो तुम देखो एक चीज है तुम लोग गाओं के बच्चे हो और तुम लोगों को खड़ी भासा में बात करना भी आता नहीं है इसलिए तुम लोगों को हम लोग अलग कमरे में बिठा रहे हैं और जब तुम खड़ी भासा में बात करना सीख जाओगे तो और बच्चों के साथ उस क्लास में बिठाने लगेंगे ठीक है मैडम जी खड़ी भासा काओ अरे खड़ी भोली बेटा जैसे हम बोल रहे हैं हमारी लेंग्वेज में बात करो तुम लोग हमको मैम बोलो बेटा मैम अच्छा वो कहीं कोचिंग करवाया गया तुम्हारा निम्की थोड़ा बेटा मेहनत से पढ़ो भी तुमको कुछा आजा नहीं रहा है हाँ मैडम जी कल्हिया हम गयर हम कोचिंग पढ़ा है ये कल्हिया क्या होता है कल्हिया बड़ी मुसीबत है मैडम जी कल्हिया माने कल देखा मैडम जी यह जानी गए आप नाई जानी पायू तो क्या क्या पढ़ी थी बेटा मतलब अच्छा पढ़ा लेती है क्या मैडम जी अरे बेटा जहां कोचिंग पढ़ने गई थी वो अच्छे से ढंग से पढ़ा ले जा रही है बढ़ियां पढ़ा पा रही है हाँ मैडम जी हो देखो फिर मैडम जी कहा थी मैम कहाओ देखो सब को याद है सब मैम कह रहे हैं तुम हमको अभी भी मैडम जी कह रही हो सुवारी मैम मैम इससे मम्मी बोला ली हमार अरे वो तो उसी दिन पता चल गया था कोई नहीं तुम रोज इसकूल में आया करो मैं तो तुम्हे सिखाऊंगी येस मैम, बताई मैम का पढ़ाए रही तीव सनवाली मैम बिल्कुल बिल्कुल चलो मैडम जी, जैसे पढ़ाए रही वैसे बताई था जवन जवन पढ़ाए रही कल ये कुल बताई गुल कुल बेटा लंद तितने पलतालते होते हैं अरे ये क्या तुम बोल रही हो देथो बाव तोले बितियावाते तुथनाई आवत बाई तलो फिलते पूथी थाई लंदे तीतने अपलतालते होते हाई मैम देखो काव काथी अरे ये तुम किस टाइब की औरत से पढ़ रही हो किस लेंग्वेज में तुम बात कर रही हो मैम तुतलाए लागी ना हो हो तुतलाए होई गए देखो माडम जी चिड़ाओ था मसब बताओ माडम जी जौन पूछन हाँ अरे जिससे कोचिंग पढ़ रही थी वो ऐसे बोल रही थी क्या सेम हाँ मैम अरे किस औरत से तुम्हारी मम्मी कोचिंग पढ़ आ रही है तुमको फिर से फिर से बोलो क्या पूछ रही थी तुम लंद कितने पलतालते होते हैं बड़ी मुसीबत है अरे देखो माइडम जी, करिया उजर लाल सफियाद, हरियर पीयर नीला इह कूल अच्छा, रंग कितने परकार के होते हैं तुम पूछी थी न यस माइम, माइडम जी दुसरा कोई स्चान हाँ, बोलो पेलों में तौन तौन थे पत्पी लहते हैं अरे बेटा, तुम बात ही ऐसे कर रही हो हम नाई मैं, कोचिंग वाली बेटा, तुम्हारे कोईस्चन का अंसर देना बड़ा ही डिफिकल्ट है जरा ऐसा करना बेटा, कल अपनी मम्मी को लेकर आना यहां मैं, मम्मी ना आई आई है, मम्मी का बीटी पारलर खुली गाए हमार घर चोराहा पर बनी गाए, अब मम्मी हर दम बीजी रही है अच्छा ठीक है बेटा, जब तुम्हारी मम्मी यहां नहीं आएंगी तो कह देना, कि फोन से हमसे बात कर लेंगी मेरा फोन नमबर लिये जाना, उनको दे देना, ठीक है ना जाने कैसे लोगों से कोचिंग पढ़वा रही है नहीं सोच नहीं बिटिया बरबाद हो जागी, तुतलाने लगी चाह तुम तीनों लोग बताओ, कोचिंग शुरू किया है यस माम बताओ मैम, पेलों में तों तों ते पत्ती लहते है मैडम जी पेर कहा थी अरे पेलों में पत्ती तो जिस चीज का पेर रहेगा, उसी चीज का तो पत्ती रहेगा मैडम जी, नाई आवत है आपो के हमारे वैसे नाई आवत रहा जब पूछत रही मायम जी, पत्ती माने नाई जाना गए अरे पत्ती वही लिप्स मिन्स पत्ता, वही पत्ती भसा देती है बिटी हमें भी देखो मायम, पत्ती मतलाब तिलिया माडम जी माचिस के तीली कहा थी तीली कहा थी माडम जी तीली मत्तरी के तिलिया, तिलिया तिलिया कहा थी मैडम जी ये तिलिया क्या है किसी को चुभाने वाला तिली क्या अले तिलिया था मतलब जो दाना तुनते हैं बादले में उलते हैं ती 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 तिलाते हैं बाप रे बाप मैडम जी तुतलही हो रहा है अधा वस बोले लिए अधा तुतलाई कर हो हो तुतला हिया तुतला हिया तुतला हिया अरी बेटा रहने दो निम्की तुम्हारी गलती नहीं है कल तुम फोन से अपनी मम्मी से बाप कराना हमको इस मैं देखो ऐसा है मैं जा रही हूँ अब घंटी लगने वाली है दूसरे कलास में पढ़ाने और तुम लोग बदमासी बिलकुल भी ना करना ओके मैं इसे बोलो नहीं करेंगे बदमासी गुड गुड बहुत अच्छे